जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Orient green power generation company के बारे में बात करेंगे। यह एक power सेक्टर की कंपनी है। जो लोग इसके शेयर होल्डर उनको पता होगा कुछ दिन पहले तक इसमें लोअर सर्किट लगा था, लेकिन अब लोअर सर्किट ब्रेक हो चुका है, जो उनके लिए खुशखबरी है जिसके पास इस कंपनी के शेयर है। इस शेयर में अभी अप ट्रेंड शुरू हुआ है, अर्थात शेयर का प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग इसका एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि इसका शेयर प्राइस ऊपर अभी अधिकतम कहां तक जा सकता है शॉर्ट टर्म में, और जो नए लोग हैं उनके लिए इस कंपनी में क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या उन्हें बाइक करना चाहिए या अभी इस कंपनी के शेयर से दूर रहना चाहिए। हर एक चीज़ पर तसल्ली से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, Orient green जो कंपनी है यह बेसिकली रीन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में काम करती है। जब हम रीन्यूएबल एनर्जी की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है इस तरह से बिजली पैदा करना जिससे कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित नहीं हो, हमारा वायुमंडल प्रदूषित नहीं हो। तो यह कंपनी बेसिकली वन टर्बाइन जो पवन चक्की चलती है और सोलर पैनल दोनों के क्षेत्र में यह कंपनी कार्यरत है। दोनों तरह से बिजली पैदा करने के लिए यह कंपनी काम करती है। अब आते हैं इसका मार्केट कैप पर। देखिए, इसका मार्केट कैप है एक हज़ार छः सौ सड़सठ करोड़ रुपये। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी ठीक है। अगर शेयर प्राइस की बात करें तो शेयर प्राइस है सोलह रुपये चालीस पैसा और हाई लगा चुका है अट्ठाईस रुपये पंद्रह पैसा का। अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम अब तक यहाँ तक आया है। और यहीं पर कंपनी को जब शेयर प्राइस आया था तो लोअर सर्किट लगा, और जब लोअर सर्किट लगा तो शेयर प्राइस जाने लगा डाउन, और डाउन जाते जाते यह आया पंद्रह रुपये के आसपास तक। लोअर सर्किट में जब शेयर प्राइस पंद्रह रुपये के आसपास आया तब जाकर लोअर सर्किट ब्रेक हुआ, और फिर अब इसमें देखेंगे तो अप ट्रेंड पोजीशन शुरू है इसके शेयर में। अप ट्रेंड में शेयर का प्राइस ऊपर जाता है तो यह पंद्रह रुपये से बढ़कर सोलह रुपये चालीस पैसा तक आया है, जो कल के दिन का शेयर प्राइस है। अब बात करते हैं कि अप ट्रेंड में इसका टारगेट क्या रहेगा। देखिए, शॉर्ट टर्म इसका अप ट्रेंड का जो टारगेट है वो है इक्कीस रुपया पच्चीस पैसा। अर्थात अभी अप ट्रेंड में इसका शेयर प्राइस इक्कीस रुपया पच्चीस पैसा तक जा सकता है, और अगर इसको ब्रेक कर देता है तब यह पच्चीस रुपया तक भी जा सकता है, और अगर इसको भी ब्रेक कर दिया तब तो कोई बात ही नहीं है, फिर बहुत ऊपर तक जा सकता है। अब आइए हम लोग बात करते हैं इसके थोड़ा सा फंडामेंटल एनालिसिस को देखते हैं कैसा है कंपनी। तो देखिए दोस्तों, 2020 में जब कोरोना नहीं आया था, कोरोना का आने से पहले कंपनी काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हुआ करती थी। हालांकि अब भी है, लेकिन उस समय थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। और बाद में जब कोरोना आया, लॉकडाउन लगा, तो स्वाभाविक है कि लॉकडाउन में जब हर एक फैक्ट्रियाँ बंद हो गई, कंपनियाँ बंद हो गई, काम धंधे बंद हो गए, प्रोडक्ट बिक नहीं रहे थे, तो थोड़ा सा लॉस होना स्वाभाविक था। इस कंपनी को भी लॉस हुआ। लेकिन अब जो रिजल्ट निकल कर सामने आ रहे हैं कंपनी के, इससे लगता है कि कंपनी अपने आप को धीरे धीरे बाउंस बैक कर रही है, अपने जो लॉस हुए तो उसको कम कर रही है, खर्चे कम कर रही है और प्रॉफिट की तरफ धीरे धीरे बढ़ रही है। क्वार्टर थ्री में कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ है छः करोड़ का हुआ है, जबकि आप देखेंगे क्वार्टर टू में कंपनी को प्रॉफिट उनसठ करोड़ रुपए का हुआ था। क्वार्टर थ्री में थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ है, लेकिन अगर ओवरऑल बात करें तो सिर्फ सिक्स मंथ में अराउंड छः माह में कंपनी को पैंसठ छियासठ करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ है। हालांकि जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उसमें कंपनी का earning per share, earning per share अर्थात एक शेयर पर साल भर में कितने रुपए बढ़े इसको बताता है। इसको शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं। तो ईपीएस जो कंपनी का है अस्सी पैसा से कम होकर आठ पैसा तक आ गया है क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में। लेकिन इससे घबराना नहीं है। कंपनी के जो चेयरमैन है टी शिवारमन, इस कंपनी के चेयरमैन है, इनका कहना है कि इनकी जो मैनेजमेंट टीम है, इनकी जो सिस्टम है, इसको इम्प्रूव करने में लगे हुए हैं कि नहीं, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो क्वार्टर टू से बेहतर नहीं आया है, अगले क्वार्टर में इसको किसी भी तरह बेहतर करना है। अर्थात नेक्स्ट जो क्वार्टर रिजल्ट आएगा, उम्मीद है कि पिछले जो क्वार्टर रिजल्ट है क्वार्टर थ्री, इससे बहुत अच्छा आएगा। और इसकी मैनेजमेंट टीम अब सीरियस हो गई है इस कंपनी को एकदम अपने पिछले लेवल पर, जो पिछले मतलब कोरोना का आने से पहले जिस तरह कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग था उस तरह मजबूत बनाने में। तो उम्मीद है कि आने वाले समय में कंपनी अपने आप को बहुत अच्छे से बाउंस बैक कर सकती है। होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो आप देखिए प्रमोटर के पास इसमें 48% की हिस्सेदारी है। एक स्मॉल कैप कंपनी में जिसका मार्केट कैप सिर्फ सोलह सौ सड़सठ करोड़ रुपये है, इस तरह की कंपनी में जब प्रमोटर्स की होल्डिंग 45% से अधिक होती है तो बहुत खुशी होती है, खासकर जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर हैं। आपको पता है किसी भी कंपनी में अगर 45% से अधिक की हिस्सेदारी है प्रमोटर्स की तो उससे बहुत अच्छा माना जाता है। यहाँ तो 48% है, बहुत बढ़िया है। पब्लिक के पास देखेंगे तो 47% की हिस्सेदारी है और अदर्स जिसमें एफ I I D I वाले आते हैं उनके पास 5% की हिस्सेदारी है। अब अगर बात करें फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि इस कंपनी का फ्यूचर क्या है, क्या हो सकता है आगे, तो देखिए दोस्तों आप बिजनेस मॉडल को देखिए इस कंपनी का, आपको क्या लगता है कि रिन्यूएबल एनर्जी क्षेत्र की जो कंपनी है क्या इसका फ्यूचर में डिमांड नहीं बढ़ेगा? आपको पता है कोयला धीरे धीरे खत्म हो रहा है और भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2070 तक एकदम 0% कार्बन उत्सर्जित करना है देश में, मतलब बिल्कुल कार्बन उत्सर्जित नहीं हो 2070 तक। और रिन्यूएबल एनर्जी को बूस्ट करने के लिए सरकार ने इस अभी जो बजट पेश किया है, और बजट के पहले भी सरकार कई बार कह चुकी है कि ये जो सोलर पैनल बनाने वाली कंपनी है, जो सोलर एनर्जी क्षेत्र में काम करती है, उनके लिए कुछ पैकेज की भी घोषणा की है। तो सरकार भी इस तरह की जो कंपनियां हैं, इस तरह के जो सेक्टर हैं, उसके लिए कदम उठा रही, काम कर रही है। तो मुझे तो पर्सनली इस कंपनी का फ्यूचर काफ़ी ब्राइट नज़र आता है, क्योंकि आने वाला समय रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में जो कंपनी काम करती है उनके लिए है, निश्चित ही ये कंपनियाँ आगे जाएंगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तो बेशक होल्ड कीजिए, नए लोग हैं तो एक सही समय देखकर आप इसको बाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे ज़रूर पूछिए। धन्यवाद, शुक्रिया।